Hello guys, welcome back to the new video. तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर हम dish tv के नए अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। dish tv की तरफ से एक नया अपडेट जारी किया गया है दोस्तों। dish tv के अंदर आप सबको पता है कि आप लोगों को एक सेटअप बॉक्स दिया जाता है, जिसके अंदर नॉर्मल आपको सेटअप बॉक्स भी मिलता है, एनालॉग वाला, एंड एच डी वाला आप लोगों को यहाँ पर सेटअप बॉक्स भी मिलता है, जिसके अंदर आपको एच डी चैनल मिलते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास पहले से कोई एच डी या फिर नॉर्मल वाला सेटअप बॉक्स है dish tv का दोस्तों, एंड या फिर दोस्तों आपका प्लान बनना है कोई नया कनेक्शन लेने का, तो यहाँ पर dish tv की तरफ से जो नया अपडेट जारी किया गया है उसके अंदर दोस्तों दो चीज़ें चेंज की जा रही हैं। जैसे दोस्तों आप सबको पता है कि यहाँ पर जितनी भी टेक्नोलॉजीज हैं वो धीरे धीरे अपग्रेड हो रही है। नॉर्मल टीवी स्मार्ट बन रहे हैं, जो स्मार्ट टीवी है वो ओवर स्मार्ट हो रहे हैं भाई, ठीक है। तो dish tv ने भी दोस्तों यहाँ पर जो है अपने आप को स्मार्ट बनाने के लिए दो तरीके यहाँ पे यूज़ किए हैं। सबसे पहला तरीका दोस्तों यहाँ पर dish tv ने अपना खुद का एक O T T platform launch किया है, यानी कि खुद का अपना जो है एक ऐप लॉन्च किया है, जिसका नाम इन्होंने रखा है dish tv प्लस। दोस्तों वैसे जो dish tv था नॉर्मली, अब दोस्तों इसका जो नाम है वो चेंज हो चुका है dish tv प्लस के नाम से। अब दोस्तों dish tv प्लस के अंदर स्मार्ट का जो ऑप्शन है वो ऐड हो गया है, dish tv smart plus आ चुका है यहाँ पर दोस्तों। तो इस स्मार्ट ऐप के अंदर बेसिकली जैसे दोस्तों आप लोग कोई O T T platform use करते हो तो सेम टू सेम दोस्तों आप यहाँ पर इस dish tv स्मार्ट को यूज कर पाओगे। dish tv स्मार्ट के अंदर क्या होगा, बेसिकली जितने भी डिश के अंदर आपको चैनल्स मिलते हैं, लाइव चैनल वगैरह, रेडियो के चैनल वगैरह, ठीक है, तो वो सब दोस्तों आपको एक सिंगल ऐप के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। तो यानी कि कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस, यानी कि आपका कोई भी एंड्रॉयड सेटअप बॉक्स हो दोस्तों, या फिर कोई एंड्रॉयड आपके पास टीवी होगा, तो उसके अंदर दोस्तों आप इस ऐप को इंस्टॉल करके इन चैनल्स को यूज़ कर सकते हैं। जो भी प्लान आपने लिया होगा इसके अंदर उनको आप यूटिलाइज कर सकते हैं। तो इसके लिए अब आपको किसी भी तरह कोई हार्डवेयर लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी आपको सेटअप बॉक्स नहीं लेना, कोई वायरिंग कनेक्शन नहीं होगी, कोई छत के ऊपर आपके छतरी नहीं लगाई जाएगी दोस्तों। दूसरा दोस्तों यहाँ पर जो है इन्होंने अपना एक स्मार्ट dongle भी लॉन्च कर दिया है। जैसे कि आपको किसी भी नॉर्मल टीवी को स्मार्ट बनाने के लिए एक फायर स्टिक की जरूरत पड़ती है, या फिर दोस्तों किसी एंड्रॉयड सेटअप बॉक्स की जरूरत पड़ती है, या फिर दोस्तों कितने सारे एंड्रॉयड आपको दोस्तों यहाँ पर जो है डिवाइस मिल जाते हैं जो कि आपके नॉर्मल टीवी को स्मार्ट बनाते हैं। तो ऐसे दोस्तों यहाँ पर dish tv ने भाई अपना एक dongle लॉन्च कर दिया है। तो dongle के अंदर क्या है, आपको एक H D M I port मिल जाता है, जैसे आपको फायर स्टिक के अंदर मिलता है, अमेजॉन फायर स्टिक के अंदर। तो सेम टू सेम आप जो है अपने किसी भी H D M I T V के साथ इसको कनेक्ट करके अपने नॉर्मल टीवी को स्मार्ट बना सकते हैं। एंड जितने भी जो भी पैक्स आपने जो है प्लान वगैरह dish tv के अंदर लिया होगा वो सब आप यहाँ पे यूज़ कर पाएंगे। यानी कि एक सिंगल स्टिक की हेल्प से दोस्तों आप यहाँ पर dish tv के जितने चैनल आपको मिलता है वो आप देख पाएंगे, जो भी आपको रेडियो यहाँ पर जो है चैनल्स मिलते हैं वो सब यहाँ पे आप देख पाएंगे। तो क्या क्या कंटेंट आपको देखने को मिलता है डिटेल में मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ दोस्तों, ठीक है, क्योंकि dish tv की तरफ से जो नया ये अपडेट आया है ये काफ़ी अल्टीमेट, काफ़ी अच्छा है। धीरे धीरे दोस्तों क्या है कि जितने भी ये हार्डवेयर इंस्ट्रूमेंट है ये कम होते जा रहे हैं, डिजिटल फॉर्म के अंदर जो है आप लोगों को T V channels and O T T content देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों मैं अपने टीवी के ऊपर लेके चलता हूँ, आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ कि dish tv स्मार्ट के अंदर क्या कुछ आपको देखने को मिलता है। तो गाइस यहाँ पर मैं अपने एंड्रॉयड बॉक्स के ऊपर आ चुका हूँ, यहाँ पे आप देख पाएंगे, ठीक है, मैं ऐप स्टोर के अंदर आ चुका हूँ और नीचे हम चलते हैं सीधे यहाँ पर जो है गूगल प्ले स्टोर के अंदर दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है इस ऐप को सबसे पहले तो इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करके दोस्तों आपको सारे फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। बट यहाँ पर दोस्तों इंस्टॉल करने से पहले आपको जाना जरूरी है कि ये जो है क्या क्या आपको प्रोवाइड करती है यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर सर्च बार में चला जाता हूँ और यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है।
dish TV, dish TV. तो मैंने यहाँ पे dish tv के नाम से सर्च किया तो पहले ही नंबर पे दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जो है ऐप देखने को मिल जाती है dish tv smart plus के नाम से। तो मैं इसको ओपन पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से आपको यहाँ पे देखने को नजर आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरह से आपको ये लोगो नजर आएगा, इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। और इसके साथ में अगर मैं थोड़ा सा इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पे इन्होंने कुछ अपने पिक्चर्स वगैरह ऐड कर रखे हैं, स्क्रीनशॉट वगैरह ऐड किए हुए दोस्तों। तो इंस्टॉल करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़े स्क्रीनशॉट वगैरह यहाँ पे दिखा देता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो पहले स्क्रीनशॉट के अंदर देख सकते हैं ये होम पेज होने वाला है। अगर आप जो है इस ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे होम पेज देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ आपको ये वाले कंटेंट भी यहाँ पर ऐड हुए देखने को मिल जाएंगे। यानी कि आपको पता है कोई अगर ऐप लॉन्च हो रही है तो ऐप के अंदर इन सब का सब्सक्रिप्शन लेना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है, तभी दोस्तों जो है उस ऐप को देखने का मज़ा आता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये पहला स्क्रीनशॉट है जो कि होम पेज का स्क्रीनशॉट है। इसके बाद अगर आप दोस्तों यहाँ पर जो है लाइव चैनल के ऊपर जाते हैं, लाइव टीवी के अंदर, तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये सारे के सारे आपको यहाँ पर लाइव टीवी चैनल्स देखने को मिलने वाले हैं। एंड इनके अंदर दोस्तों जो ये कह रहे हैं कि total six eighty three total यहाँ पे आपको चैनल दिए जाएंगे, जिसके अंदर कुछ थर्टी वन जो है सर्विस प्रीमियम वाली होंगी भाई, ठीक है। तो इस स्क्रीनशॉट के अंदर थोड़ा सा बताया गया कि चैनल्स वगैरह कितने आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद अगले स्क्रीनशॉट के अंदर जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पर टोटल सर्विस वगैरह यहाँ पे दिखा रखी है, किस टाइप की आपको यहाँ पे सर्विसेज वगैरह मिलने वाली है। जैसा कि आप सबको पता है कि चैनल्स वगैरह के नाम वगैरह भी यहाँ पे दिखा रखे हैं कि कौन कौन से चैनल्स जो हैं इस पैक के अंदर आपको मिलने वाले हैं। और यहाँ पर दोस्तों अगर मैं अगले स्क्रीनशॉट की तरफ जाता हूँ तो यहाँ पे होम पेज पे ये दोबारा से हमें लेके आ गया। एंड यहाँ पे दिखा रखा है कि जैसे यहाँ पे चैनल में अपकमिंग मूवी आ रहा है, ठीक है। तो जो भी कंटेंट आप यहाँ पे देखना चाहते हो तो ये सब आप यहाँ पे देख पाएंगे। बट मेन एक्चुअल जब ये शुरू होगा तभी पता चलेगा दोस्तों। अब इसमें रेडियो का सेक्शन भी आपको मिल जाता है, अगर आप रेडियो के चैनल्स वगैरह देखना चाहते हो तो रेडियो का ऑप्शन भी आपको ऊपर देखने को मिल रहा है। साथ में आपको टीवी गाइड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे सेटिंग के अंदर कुछ इन्होंने सेटिंग्स वगैरह दिखा रखी हैं कि हमारे इस सेटिंग के अंदर कौन कौन से ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं भाई, ठीक है। तो चलिए ये स्क्रीनशॉट हो गया दोस्तों। आप थोड़ा सा इसको जो है हम इंस्टॉल करके देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है, कि ये इंस्टॉल होता है या फिर नहीं होता है। अगर इंस्टॉल होता है तो भाई इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर ध्यान देना होगा, इंस्टॉल करके तभी फ़ायदा है अगर आपने dish tv का कोई कनेक्शन लिया हुआ पहले से दोस्तों, क्योंकि ये जो dish tv का अभी ऐप लॉन्च हुआ है ये प्रॉपरली अभी लॉन्च नहीं हुआ है, यानी कि वर्किंग कंडीशन में नहीं होगा I hope दोस्तों, ठीक है। बट मैं एक बार आप लोगों के सामने यहाँ पे इंस्टॉल करके देख लेता हूँ कि ये इंस्टॉल होता है या फिर नहीं होता दोस्तों। अगर इंस्टॉल होता है तो कैसे ये वर्क करता है। तो यहाँ पे दोस्तों जो है बेसिकली इंस्टॉलेशन तो स्टार्ट हो चुकी है, तो ऐप जो है इंस्टॉल हो चुका है। मैं इसको ओपन पे क्लिक कर लेता हूँ। ओपन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से आपको जो है इसका होम पेज नजर आ जाएगा, ठीक है। Searching for the network T V dongle, आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं ये क्या सर्च कर रहा है, टीवी dongle को सर्च कर रहा है, यानी कि ये जो ऐप है भाई विदाउट dongle वर्क नहीं करने वाली है। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं, अगर आपके पास भाई dongle होगा तभी दोस्तों ये जो ऐप है आपका वर्क करेगा, यानी कि उस dongle के थ्रू दोस्तों जो है ये ऐप आपका वर्क करेगा। अगर आपके पास घर पर कोई भी छोटा मोटा पुराना जो है नॉर्मल टीवी है यानी कि, तो वो dongle जब आप जो है उस टीवी के H D M I port पर लगाएंगे तो वो स्मार्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। Then अपने प्ले स्टोर से जो है आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है और इस ऐप के अंदर दोस्तों आपको ये सब फैसिलिटी देखने को मिलने वाली है। यानी कि इनकी जो ऐप है ना वो बेसिकली dongle के थ्रू वर्क करने वाली है। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि भाई ऐप को इंस्टॉल करके तो कोई फ़ायदा है नहीं है। और ये जो dongle है दोस्तों हर जगह अभी अवेलेबल नहीं है, अभी इसके ऊपर वर्क चल रहा है दोस्तों। जैसे ही दोस्तों ये अवेलेबल होगा तो आप लोगों को जो है यहाँ पर बता दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। बस मैंने आप लोगों को ये बताना था कि भाई dish tv की तरफ से ये जो स्मार्ट प्लस का ऑप्शन लाइव हुआ है तो ये काफ़ी अल्टीमेट है दोस्तों, ठीक है। इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है भाई, ठीक है। जो चैनल्स वगैरह आप देखते हैं अब उसके लिए कोई आपको हार्डवेयर वगैरह लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप विदाउट हार्डवेयर जो है इसको यूज़ कर पाएंगे एज ए दोस्तों स्टिक के रूप में दोस्तों। और इसके लिए दोस्तों आपके घर के अंदर कोई अगर नॉर्मल टीवी भी होगा तो उस टीवी के ऊपर भी दोस्तों जो है ये स्टिक है काम करेगी, बस उसके ऊपर H D M I port होना ज़रूरी है, तभी दोस्तों जो है आप इसका यूज़ कर पाएंगे। बाकी दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास पहले से dish tv लगा हुआ है पुराना यानी कि, तो आपको भाई कस्टमर केयर को कॉल करके जो है इस dongle के बारे में कंफर्म करना है कि आप जो है इस dongle के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं है दोस्तों। तो वो आपको कंप्लीट गाइड कर देंगे कि आपको जो dongle है वो कैसे लेना होगा, क्योंकि dongle के अलग से पैसे लेंगे दोस्तों, ठीक है। तभी दोस्तों जो है आपको dongle वगैरह दिया जाएगा। और dongle में जो भी आपका प्रीवियस प्लान चल रहा होगा तो वो plan as it is move हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। बाकी दोस्तों मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना कि जो dish tv ने ये अपना smart plus T V app launch किया है या फिर dongle जो है इन्होंने लॉन्च किया है, ये आप लोगों को कैसा लगा, इसके बारे में आप लोगों का क्या ओपिनियन है दोस्तों। होप करता हूँ ये जानकारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।